Hello and welcome back to our channel Healthcare Tutorials. आज हम बात कर रहे हैं सब्जेक्ट psychology के बारे में और आज का जो टॉपिक है हमारा वो आ जाता है personality. Personality एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में काफ़ी लोग बातचीत करते हैं, काफ़ी लोग चर्चा करते हैं और बहुत ही डिमांडिंग टॉपिक रह जाता है। Personality में आज हम जो चीज़ें देखेंगे वो आ जाती हैं personality, उसका इंट्रोडक्शन, उसका डेफिनेशन और उसका क्लासिफिकेशन। वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं होगी, बहुत ज़्यादा लेंदी नहीं होगी, तो मेक श्योर आप वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले जाकर के चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन हिट करें। तो बात कर लेते हैं अब यहाँ पर personality क्या होता है। लोग काफ़ी हद तक personality को सिर्फ ये सोचते हैं कि बाहर से व्यक्ति जैसा दिख रहा है वो उसकी personality होती है, लेकिन जो व्यक्ति बाहर से जैसा दिख रहा है वो केवल उसकी personality नहीं होती है। इनर लुक भी एक personality होती है। उसकी एक्टिविटीज़ करने का तरीका कैसा है, उसका बातचीत करने का तरीका कैसा है, इंटरेक्ट करने का तरीका कैसा है, किसी चीज़ को एक्सप्रेस करने का तरीका कैसा है, ये सब चीज़ें personality में काउंट होती हैं और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो personality में काउंट होती हैं। तो आज बात कर लेते हैं personality के बारे में। तो डेफिनेशन की सबसे पहले बात करते हैं। यहाँ पर डेफिनेशन में आपको बताया गया कि ये सम ऑफ एक्टिविटीज़ है, मतलब टोटल ऑफ एक्टिविटीज़ है जो कि एक व्यक्ति परफॉर्म करता है और उसको लंबे समय तक उन एक्टिविटीज़ को ऑब्जर्व किया जाता है और उसके बाद उनसे जो एक रिलायबल इंफॉर्मेशन निकल के आती है उसको बोला जाता है personality. तो ये तो हो गई personality की डेफिनेशन, जिसमें आपको ये बताया गया है कि personality क्या होता है। उसके बाद बात कर लेते हैं क्लासिफिकेशंस के बारे में। तो यहाँ पर सारे जितने क्लासिफिकेशन हैं सबके बारे में हम यहाँ बात नहीं करेंगे, कुछ मेजर क्लासिफिकेशंस हैं जिनके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। सबसे पहले जो क्लासिफिकेशन आ जाता है वो आ जाता है हिपोक्रेट्स का। अब हिपोक्रेट्स जो हैं उन्होंने personality जो है वो चार जो यहाँ पर टाइप्स हैं उनमें डिवाइड कर दी। तो इनके जो चार टाइप्स निकल के आते हैं वो क्या निकल के आते हैं, पहला सैंग्यून है, उसके बाद आप देखेंगे फ्लैगमेटिक है, उसके बाद आप देखेंगे कॉलरिक है, मेलंकलिक है। ये कुछ टाइप्स हैं जो यहां पर आपको personality के देखने को मिलते हैं अकॉर्डिंग टू हिपोक्रेट। तो डिस्प्ले पे आपको एक चार्ट दिख रहा है, इस चार्ट में आपको इन्होंने हिपोक्रेट ने क्लासीफाई करके दिया है कि इसमें आपको ये देखेंगे कौन कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स कौन कौन से personality में डाले गए हैं और वो दिखते हैं उसमें, ये आपको यहां पर बताया गया है। जैसे कि आप देखेंगे सैंग्विन वाली जो personality है उसमें अगर कोई व्यक्ति आता है तो वो एकदम हैप्पी है, चीयरफुल है, एकदम खुश दिखता है, एकदम मस्त दिखता है वो। लेकिन आप अगर देखेंगे अगली वाली जो कैटेगरी में आ जाता है व्यक्ति, उसमें आप देखेंगे कि व्यक्ति जो है वो थोड़ा सा स्लो है, काम है, एकदम शांत रहता है, ज़्यादा किसी से मतलब नहीं रखता है एकदम। आप देखेंगे नेक्स्ट आ जाता है जो मेलंकलिक वाले में आप देखेंगे उसमें आप देखेंगे कि व्यक्ति सैड रहता है, एकदम उदास रहेगा, सुस्त रहेगा एकदम, इस तरीके का बिहेवियर शो करता है वो। लेकिन आप देखेंगे कॉलरिक, कॉलरिक वाले में एकदम व्यक्ति इरिटेबल है, एकदम चिड़चिड़ा रहता है, एकदम खिसिया टाइप रहता है व्यक्ति। तो इस तरीके से आप देखते हैं कि चारों टाइप जो हैं हिपोक्रेट्स ने यहाँ पर बताए गए हैं personality के, जो कि अलग-अलग व्यक्ति में आपको देखने को मिलते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है शेल्डन्स क्लासिफिकेशन। शेल्डन्स की जो यहाँ पर क्लासिफिकेशन है, इन्होंने तीन टाइप में डिवाइड किया है। एक तो इन्होंने बताया एंडोमॉर्फिक, एक इन्होंने बताया मीजोमॉर्फिक, एक इन्होंने बताया ectomorphic. यहाँ पर तीन कैटेगरी में इन्होंने प्रोवाइड कर दी। तीन में इन्होंने जो डेटा प्रोवाइड किया वो भी मैंने चार्ट पे आपको डिस्प्ले किया हुआ है कि क्या चीज़ ये दिखाना चाहते हैं। फिर भी मैं आपको इसका डिस्क्रिप्शन दे देता हूं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि एंडोमॉर्फिक जो है ये ऐसी personality है, इसमें जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो मस्कुलर है। यहाँ पर बताया गया, सॉरी मस्कुलर कह रहा हूँ, इसमें जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो यहाँ पर आप देखेंगे बल्की है, बल्कियर बॉडी स्ट्रक्चर है, फ्लैशी है, आ, इस तरीके का बॉडी स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है। शॉर्ट हाइटेड रहते हैं और बल्कियर रहते हैं। इनका जो बिहेवियर है वो काफ़ी ज़्यादा चीयरफुल है, हैप्पी नेचर रहता है इनका और बहुत ही ज़्यादा ओपन माइंडेड रहते हैं, सबके साथ फ्रैंक नेचर रखते हैं। इस तरीके का कुछ बिहेवियर इन, इनमें आपको देखने को मिलता है। मीजोमॉर्फिक जो है वो एक तरीके से आप देखते हैं बैलेंस्ड है एक तरीके से, और उसमें आप देखेंगे कि जो फ्लैश है, मतलब कि जो फैट है और मसल है, उसका एक प्रॉपर बैलेंस देखने को मिल रहा है। जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो मस्कुलाइन है, यहाँ पर मस्कुलर बॉडी स्ट्रक्चर आपको देखने को मिल रहा है। और जो यहाँ पर जो आप देख रहे हैं बिहेवियर है वो भी काफ़ी ज़्यादा बैलेंस्ड है। व्यक्ति बहुत ज़्यादा एक चीयरफुल भी नहीं है और सैड भी नहीं रहता है, वो अपने इमोशंस को बैलेंस्ड रखता है। लेकिन आप देख रहे हैं जो ectomorphic यहाँ पर आपको बताया गया है, ये एक ऐसा टाइप आ जाता है जिसमें कि आप देखेंगे कि व्यक्ति का जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो एकदम थिन है, आ, जो मसल्स हैं उनका काफ़ी लॉस देखने को मिल रहा है। इस तरीके का कुछ आपको स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा जो कि मैंने आपको फिगर में दिखाया हुआ है। अब यहाँ पर आपको क्या बताया गया है कि जो बिहेवियर यहाँ पर देखने को मिलता है व्यक्ति का, वही इरिटेशन, वही सैडनेस, इस तरीके का बिहेवियर ज़्यादातर उसकी personality में देखने को मिलता है। ये शेल्डन्स के अकॉर्डिंग क्लासिफिकेशन दिया गया, जिनमें इन्होंने तीन टाइप में जो personality है उसका डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड किया है। नेक्स्ट जो क्लासिफिकेशन लास्ट आ जाता है वो आ जाता है jungs classification. जंग ने यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लासिफिकेशन प्रोवाइड किया, जिसमें इन्होंने personality को सिर्फ दो पार्ट में डिवाइड किया है, एक तो extrovert और एक Introvert. ये जो नाम है extrovert और Introvert, ये आपने कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा पॉपुलरली सुने होंगे। आ, आ, कई जगह सोशल मीडिया पे लोग भी अपने जो प्रोफाइल है उनमें आपको देखने को मिलते हैं हाईली extrovert, हाईली Introvert, इस तरीके से काफ़ी लोग डिस्प्ले करते हैं, अपनी personality को एक्सप्रेस करते हैं। तो ये होता क्या है extrovert Introvert, ये होता क्या है, तो उनको क्लियर कर देता हूँ मैं। extrovert जो है ये ऐसा बिहेवियर होता है, एक पर्सन एक पर्सन ऐसी personality को शो करता है जिसमें कि वो सबसे मिलता जुलता है, मिलनसार बिहेवियर जिसको बोला जाता है, बर्ताव जो बोला जाता है वो रहता है, सबसे बातचीत करता है, सबसे मिलता जुलता है, पब्लिक में रहना पसंद होता है, शाय नहीं होता है बहुत ज़्यादा। इस तरीके का जो बिहेवियर होता है वो extrovert नेचर कहलाता है। इसमें ज़्यादातर आप देखेंगे, इसका एक बेटर एग्जाम्पल देता हूँ, पॉलिटिशियन। पॉलिटिशियन इसका बहुत बहुत ज़्यादा बेस्ट एग्जाम्पल होता है, या फिर रिपोर्टर जो होता है वो भी इसका बेस्ट एग्जाम्पल होता है। अगर आप Introvert की बात करते हैं, ये एक ऐसा व्यक्ति होता है जो कि बहुत ज़्यादा लोगों में इंटरेक्ट होना पसंद नहीं करता है, लोगों में जाना पसंद नहीं करता है, पब्लिक फियर इसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, नए लोगों से नहीं मिलता है, फ्रेंडशिप बहुत जल्दी लोगों से नहीं करता है। इस तरीके का बिहेवियर जो है वो introvert personality में आपको देखने को मिलता है। अब इसमें आप एग्जाम्पल लेंगे तो कोई भी व्यक्ति हो सकता है, जैसे कि आप देखेंगे कि एक पर्सन है जो कि बहुत ज़्यादा लोगों से मिलना जुलना पसंद नहीं करता, बहुत ज़्यादा लोगों के पास जाना नहीं पसंद करता है, वो इसके अंदर आ सकता है। तो ये introvert extrovert में आपको जो है डिफरेंस एक तरीके का आपको दिखाया गया है और jungs classification यही आपको क्लियर करना चाहता है। तो यहाँ पर कुल मिला के जो classification of personality है वो कवर हो जाता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching the video.